Bismillahirrahmanirrahim. Respected teachers and dear students, Assalamu alaikum. I am Waqas Ahmed. Today we will discuss about mathematics grade 1. This is our lesson number 4 from unit number 4. तो टीचर्स अब आ जाएं Lesson Plan की तरफ। इसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से डाउनलोड कर सकती हैं। तो हमारा आज का जो SLO है वो ये है, add money using the price of objects or transactions, for example toys. जैसा कि हम लोग मार्केट में जाते हैं तो वहां पर डिफरेंट आर्टिकल्स की डिफरेंट प्राइसेस होती हैं और जब आप बाय करते हैं उनमें से टू आर मोर आर्टिकल्स तो आपको टोटल अमाउंट जो है वो ऐड करके जो टोटल बिल है वो पे करना पड़ता है। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं वो आज के लेसन में हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड जो ECCE में हम लोगों ने चीजें डिस्कस की थी उसमें देखा था add money using the price of, हम लोगों ने ECCE में जो चीजें देखी थी वो एडिशन का कॉन्सेप्ट जो है वो लर्न किया था। अब आ जाए Activity की तरफ। टीचर जो है अकॉर्डिंग टू their surrounding या एनवायरनमेंट के मुताबिक मटेरियल यूज करते हुए डिफरेंट एक्टिविटीज परफॉर्म कर सकते हैं। Have you ever went to market with your mother, bought something with her and then saw the total bill? आप में से कितनी दफा बच्चे जो हैं वो मार्केट में अपने पेरेंट्स के साथ जाते हैं और जो डिफरेंट आर्टिकल जब आप परचेज करते हैं तो उसका टोटल बिल जो है वो कभी आप लोगों ने देखा है? ऑब्जर्व डेफिनेटली हर स्टूडेंट ने देखा होगा। जिस तरह मेरे पास ये दो आर्टिकल हैं तो फॉर एग्जांपल अगर इस आर्टिकल की प्राइस जो है वो हंड्रेड रुपीज है, ये मेरे पास मार्कर है और ये रिमोट है और इसकी प्राइस जो है ये फाइव हंड्रेड है। जब मैंने शॉपकीपर को पे करना है तो मुझे इन दोनों की टोटल प्राइस पे करना पड़ेगी। उस टोटल प्राइस को फाइंड करने के लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे इन दोनों की प्राइसेस को एड अप करना होगा। जैसा कि 100 प्लस 500, सो टोटल कितना बन गया 600। जो शॉपकीपर मुझे बिल बना के देगा वो इन दोनों आर्टिकल का इकट्ठा बिल बना के देगा जो कि 600 रुपीस बनेगा और मैं उसको 600 रुपीस पे कर दूंगा। इसी तरह जब आप मार्केट में जाते हैं डिफरेंट आर्टिकल्स बाय करते हैं तो आपको टोटल बिल पे करना पड़ता है। अब आ जाए नेक्स्ट, एग्जाम्पल देखें, ये आपकी बुक में गिवन है। एग्जाम्पल नंबर टू, जब भी कोई वर्ड प्रॉब्लम आए या स्टेटमेंट के क्वेश्चन हो, आपने कोशिश करनी है कि उनकी स्टेटमेंट को गौर से रीड करें। One day Sophia went to the market with her mother to buy a cone and a jar of jam. Sophia जो है एक दिन अपनी मदर के साथ मार्केट में जाती है। क्या चीज बाय करनी है उसने? उसने एक जैम जो है वो बाय करना है और दूसरा कोन बाय करनी है। तो कोन की प्राइस कितनी है? रुपीज थर्टी है और जैम की प्राइस कितनी है? रुपीज सेवेंटी है for jam. So how much money did she pay all together? यहां पर वर्ड है ऑल टुगेदर, तो इसका मतलब है कि उसने, आपने ये बताना है सोफिया को कितनी प्राइस पे करनी होगी या उसने पे की। सोफिया ने कितनी टोटल प्राइस जो है वो पे की कोन और जैम के लिए। सो देखें कोन की प्राइस कितनी है? रुपीज थर्टी और जैम की प्राइस कितनी है? रुपीज सेवेंटी। दोनों को जब ऐड किया तो ये इक्वल बन गए रुपीज हंड्रेड के। सो सोफिया को जो अमाउंट पे करना पड़ेगी वो रुपीज हंड्रेड पे करना पड़ेंगे। इस तरह आप जब डिफरेंट चीजें बाय करेंगे तो आपको उसका टोटल बिल जो है वो पे करना पड़ेगा। जिस तरह सोफिया ने टोटल बिल जो है दोनों आर्टिकल का, ए, कोन और जैम जो पे किया वो रुपीज हंड्रेड था। जैसा कि मैंने आपको बताया था मेरे हाथ में दो चीजें हैं, अगर इसकी प्राइस हंड्रेड रुपीज है और इसकी फाइव हंड्रेड है तो दोनों का जब मैंने बाय किया तो मुझे दोनों का बिल इकट्ठा पे करना पड़ा। सो उसके लिए मैंने इन दोनों की प्राइसेस को एड अप किया जैसा कि यहां पर एग्जाम्पल में किया गया। तो अब आ जाएं नेक्स्ट, इसको ऑब्जर्व करें, price of jam rupees seventy और अब आप देखें कि रुपीज हंड्रेड पे करने के लिए सोफिया ने जो है कि कौन कि, किस तरह के नोट वो यूज कर सकती थी। देखें प्राइस ऑफ जैम जो है वो सेवेंटी रुपीज थी, उसके लिए उसने एक फिफ्टी रुपीज का और एक ट्वेंटी रुपीज का नो currency नोट यूज किया। जबकि प्राइस ऑफ कोन कितनी थी, उसके लिए ट्वेंटी रुपीज का नोट और टेन रुपीज का नोट यूज किया। तो उसने टोटल अमाउंट कितनी पे की?
ये देखें ट्वेंटी रुपीज के टू currency note, ten rupee का वन currency नोट और फिफ्टी रुपी का वन नोट। सो उसने हंड्रेड रुपीज पे किए और इस तरह उसको पे करने के लिए वो ये currency नोट यूज कर सकती है या उसने किए होंगे। जैसा कि ये हंड्रेड रुपीज नोट है, या वो एक ही currency नोट पे कर सकती है या फिर ये चेंज एक ग्रुप के currency नोट पे कर सकती है। तो इस तरह जैसा कि मैंने ये रिमोट और जो मार्कर है इसकी आपको प्राइस बताई, तो मैंने क्या की, मुझे क्या करना पड़ा, मुझे 600 के लिए जो 6 currency नोट जो है वो 100 रुपीज वाले वो पे करना पड़े। तो अब आ जाएं नेक्स्ट ग्रुप टास्क की तरफ। टीचर जो है स्टूडेंट्स को ग्रुप्स में डिवाइड कर दें, हर ग्रुप में एटलीस्ट 2 स्टूडेंट्स होने चाहिए। और उसके बाद ये टास्क शीट है जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, हर ग्रुप ने ये टास्क शीट कंप्लीट करनी है और इंस्ट्रक्शन को गौर से रीड करना है। Add the prices of the items and write the total amount. आपने क्या करना है, इन सब आइटम्स की प्राइसेस नोट कर लें, ये जो ऊपर चार्ट बना हुआ है। अब देखें फर्स्ट क्वेश्चन में ये जो क्रियोन का बॉक्स है उसकी प्राइस कितनी है, वो कितनी है, रुपीज फिफ्टी, तो यहां पर फिफ्टी रुपीज आ जाएगा। और इस पेन की प्राइस कितनी है, रुपीज टेन। और इस पेंसिल की प्राइस कितनी है, rupees five. So total price आपने फाइंड करनी है। कैसे करेंगे, fifty plus ten, sorry fifty plus sixty, ये बन जाएंगे 110। और उसमें अगेन 5 ऐड करेंगे तो रुपीज 115 बन जाएंगे। सिमिलरली आपने ये जो गिवन चार्ट है जिसमें हर आर्टिकल के साथ उसकी प्राइस गिवन है उसको गौर से रीड करें और फिर नीचे दिए गए जो क्वेश्चन हैं, जिस तरह मैंने फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व किया है इसी तरह बाकी सारे क्वेश्चन जो हैं 2 और थर्ड उसको आपने हर ग्रुप ने सॉल्व करना है। और करने के बाद ये टास्क शीट अपने टीचर को सबमिट करवा दें ताकि वो चेक कर सके। और अब आ जाएं नेक्स्ट इंडिविजुअल वर्क की तरफ। हर स्टूडेंट ने इंडिविजुअली अपना ये Worksheet जो है नेक्स्ट वो कंप्लीट करनी है। टीचर जो है ये टास्क शीट बच्चों को, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लेकर प्रोवाइड कर दें। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखें, tomorrow is Annie's first day at school.
कल जो है एनी का फर्स्ट डे है स्कूल में, and dad buys her a mail container for rupees forty. So mail container के जो खाने वाला जो बॉक्स है या लंच बॉक्स जो है उसका, उसकी जो प्राइस है वो फोर्टी रुपीज है और उसके फादर ने उसके लिए ये बाय किया। And a weight bottle for rupees sixty. Mail container और बोतल की जो प्राइस है वो यहां पर गिवन है। How much do the two items cost in all? Question क्या है कि इन दोनों के टोटल कॉस्ट आपने फाइंड करनी है कि उसके फादर को, एनी के फादर को कितनी टोटल अमाउंट पे करना पड़ी होगी दोनों आर्टिकल्स की। सो देखें, rupees forty plus rupees sixty that is equal to rupees hundred. So Annie's father paid rupees hundred for both articles. दोनों आर्टिकल्स के लिए एनी के फादर को या एनी के डैड को हंड्रेड रुपीज पे करना पड़े। उसमें वो डिफरेंट टाइप के currency नोट्स यूज कर सकते हैं, किए होंगे उन्होंने। या तो उन्होंने हंड्रेड रुपीज का एक नोट पे कर दिया होगा, या फिर फिफ्टी रुपीज के दो नोट पे कर दिए होंगे, या फिर ट्वेंटी और टेन रुपीज के नोट भी यूज किए होंगे। सो डिफरेंट टाइप्स के ग्रुप्स जो है, जैसा कि मैंने एक्सचेंज में आपको बताया था, वैसे पे कर दिए होंगे। बाकी जो नेक्स्ट पार्ट है वो हर स्टूडेंट ने खुद सॉल्व करना है। स्टेटमेंट को गौर से पढ़ें और उसके बाद इसको जो एम्प्टी स्पेस है वहां पर सॉल्व कर दें और टोटल अमाउंट फाइंड कर लें। तो अब आ जाएं रैप अप की तरफ। आज हम लोगों ने क्या किया, हमारा जो आज का एसएलओ है जो था उसको हम लोग रिवाइज करते हैं। We have learn addition of money by checking the prices of objects. Different objects या आर्टिकल के प्राइसेस को हमने देखा और उसके बाद टोटल अमाउंट ऑफ मनी जो है जो पे करना पड़ी उसको हमने बता दिया और उसके एडिशन को देखा। एंड then total amount जो कि जैसा कि इस, ए, रिमोट और मार्कर की थी जो कि 600 टोटल बनती थी। अब आ जाएं होमवर्क की तरफ। होमवर्क में आप लोगों ने क्या करना है, एक Activity है जो कि आपकी बुक में गिवन है, उसे आपने कंप्लीट करने के बाद अपने टीचर को सबमिट करना है। Visit a market nearest to your home with your mother, buy some biscuits or jellies or candies. How much money you spent? Did the shopkeeper return you some money? Write in the following boxes.
आपने अपनी मदर के साथ या फादर के साथ मार्केट में जाना है और ये Activity कंप्लीट करनी है। ये आपकी बुक के ऊपर है, बुक के ऊपर ही कंप्लीट करने के बाद टीचर को बताना है कि आपने क्या किया है। टोटल अमाउंट कितनी आपने शॉपकीपर को पे की, उसके बाद शॉपकीपर ने आपको रिटर्न कितना किया वापस, ये सारा यहां पर नोट करना है। तो अब आ जाएं एक्स्ट्रा Worksheet की तरफ। स्टूडेंट्स, एक्स्ट्रा Worksheet के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से ये टास्क शीट डाउनलोड करें या आपके टीचर आपको प्रोवाइड कर देंगी, और उसके बाद इस टास्क शीट को कंप्लीट करने के बाद घर में आपने अपनी टीचर को सबमिट करवा देना है, घर से कंप्लीट करके लेके आना है। और इसमें देखें ये चार्ट है जिसमें डिफरेंट टाइप्स के आर्टिकल्स हैं और उन आर्टिकल्स की प्राइसेस गिवन है और उन प्राइसेस को आपने रीड करना है और उसके बाद इन डायरेक्शंस, डायरेक्शंस को फॉलो करना है। फॉलो करने के बाद इस टास्क शीट को कंप्लीट कर दें और उसके बाद टीचर को सबमिट करवा दें। अब आ जाएं डिस्क्रिप्शन बॉक्स की तरफ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के लिए Lesson Plans, extra activities और PowerPoint Presentations अवेलेबल हैं। स्टूडेंट्स, आई होप के आप लोगों को आज के एसएलओ की समझ आ गई होगी। Thank you very much. इंशाल्लाह we will see.